हेलो फ्रेंड्स, मैं संदीप आप सब लोगों का फिर से एक बार स्वागत करता हूँ मेरे इस नए वीडियो में और हमारे यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है द हीलिंग हैंड्स। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आप लोगों को ऐसा एक मैजिकल ट्रिक बताने वाला हूँ, ऐसा एक Stretch बताने वाला हूँ जिसकी हेल्प से अगर आपका Neck Pain हो रहा है, साथ ही में आपका अगर ये वाला एरिया पेन हो रहा है Trapezius का, और उसके साथ साथ कुछ लोगों को यहाँ पे जो अपर बैक का जो मिडल पोर्शन होता है यहाँ पे पेन होता है, जो अपना स्कैपुला बोन होता है उसके एग्जैक्टली साइड में, तो ये जो सारा पेन है वो सारा पेन इस सिंगल ट्रिक से इमीडिएट रिलीज हो जाएगा। तो गाइज ये जो भी हमारा पेन होता है इसके पीछे जो मसल रिस्पॉन्सिबल होता है वो होता है हमारा Trapezius Muscle. इस इमेज में आप क्लियरली देख सकते हो कि जो हमारा Trapezius Muscle होता है वो ट्रायंगुलर शेप में होता है, ठीक है। तो उसका जो भी स्टार्टिंग पॉइंट होता है वो हमारे जो स्कल होता है उसके बेस ऑफ स्कल से शुरू होता है और फिर सीधा वो नीचे अलोंग द आवर स्पाइन वो ऑलमोस्ट टी ट्वेल्व तक चला जाता है। अपना जो थोरासिक वर्टिब्रा होता है बारह नंबर का वहां तक चला जाता है और वहां से साइड में वो निकलता है हमारे shoulder के एरिया में। तो यहाँ पे जो अपना स्पाइन ऑफ स्कैपुला होता है वहां से होके वो एक्रोमियन प्रोसेस को अटैच होता है और अगेन वहां से निकल के Neck में चला जाता है। तो it's a triangular shape muscle, इसीलिए इसको ट्रेपेजियस बोलते हैं। तो गाइज ये मसल जो होता है ये जब spasm में चला जाता है, tightness में चला जाता है, तो वो बहुत ज़्यादा प्रेशर क्रिएट करता है हमारे Neck एरिया में, हमारे shoulder पे और हमारे अपर बैक में। तो गाइस ये मसल, सिंगल मसल जो होता है, इसकी वजह से काफ़ी लोगों को ये किसी भी एरिया में बहुत ज़्यादा पेन फील हो सकता है। आपने कभी ये एक्सपीरियंस किया होगा कि जब भी आप सुबह नींद से उठते हो तो आपकी Neck बहुत ज़्यादा स्टिफ होती है, जकड़ी हुई होती है, या फिर आप कभी लॉन्ग ड्राइव करके आते हो, स्पेशली टू व्हीलर चला के आते हो, तो उस टाइम अगर आपने हेलमेट पहना होता है तो अगेन हेलमेट जब आप निकालते हो तो इमीडिएट आपका जो भी Neck होता है वो बहुत ज़्यादा स्टिफ होता है। आप अगर उस Neck का किसी भी डायरेक्शन में मूव करने की कोशिश करते हो तो स्पेशली यहाँ पे लोगों को बहुत ज़्यादा पेन फील होता है। साथ ही में कुछ लोग होते हैं उनको यहाँ पे जहाँ से हमारा जो Trapezius Muscle शुरू होता है base, बेस ऑफ द स्कल से, तो उस एरिया में काफ़ी लोगों को हेडेक फील होता है। तो गाइस ये सारे सिम्टम्स है, सारे जो भी रीजंस है उसके पीछे रिस्पॉन्सिबल होता है हमारा Trapezius Muscle. तो ये मसल बहुत कॉमन होता है, ये मसल बहुत कॉमनली spasm में चला जाता है, स्टिफनेस में चला जाता है। इसके पीछे और भी रीज़न होते हैं कि हम बहुत ज़्यादा अगर मोबाइल को यूज़ करें, लैपटॉप को यूज़ करें या हमारे हेड को एक ही पोजीशन में लॉक रखें तो उस केस में Trapezius Muscle spasm में जाना बहुत ज़्यादा कॉमन होता है। तो गाइस ये सिंगल Stretch आप लोगों को अगर Neck Pain हो रहा है जो जिसका रीज़न हो हमारा Trapezius Muscle का tightness है, spasm है, तो उस Neck Pain को, इस वाले एरिया के पेन को, ट्रेपेजियस पेन को इंस्टेंटली रिलीज कर देगा। कि अगर आपका Neck Pain Cervical Spondylosis की वजह से हो रहा है, या फिर आपका Neck Pain या जो भी बैक का पेन है उसमें अगर कोई स्पेसिफिक मसल इंजरी हुई है या shoulder जॉइंट में अगर कोई स्पेसिफिक मसल इंजरी हुई है उसकी वजह से अगर आपका पेन हो रहा है तो ये ट्रिक आप ना करें। इसके लिए जो भी आपका पेन का जो भी रीज़न है उसके लिए ऑलमोस्ट मैंने बहुत सारे वीडियो के बना के अपने चैनल पे डाल दिए हैं। Cervical Spondylosis का वीडियो है, frozen Shoulder का वीडियो है, या फिर हमारे पोस्चर करेक्शन का भी वीडियो है, सबके लिंक मैंने वहाँ पे दे दिए। आप वहाँ पे ज़रूर जाके सारे लिंक चेक कीजिए, क्योंकि अगर वो आपका प्रॉब्लम रहेगा जिसका रीज़न होगा Neck Pain का, आपका कोई अलग प्रॉब्लम रहेगा, तो उस वीडियो को ढूंढ के देखिए, उसके जो मैंने एक्सरसाइज बताई वो फॉलो कीजिए, आपको बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। बट गाइज अगर कोई स्पेसिफिक इंजरी है नहीं, बस आपके Trapezius Muscle की वजह से, spasm की वजह से आपका Neck Pain जकड़ा, Neck Pain हो रहा है या Neck जकड़ा हुआ है, तो ये जो मैं अभी ट्रिक आपको बताने वाला हूँ ये फॉलो कीजिए और आपका Neck Pain, आपका जो भी ट्रेपेजियस का पेन इंस्टेंटली रिलीज हो जाएगा। तो गाइज ये ट्रिक करने से पहले आपको क्या करना है, पहले अपने Neck का हल्का सा Stretch करके लेना है। तो Stretch करने के लिए आपको क्या करना है, अपने Neck को किसी भी एक डायरेक्शन में पुल करना है और साथ ही उसी टाइम आपका जो shoulder होता है उसको हल्का सा पीछे पुश करके नीचे की तरफ पुल करके रखना है। या आप 10 सेकंड के लिए होल्ड कर सकते हो एंड रिलैक्स। अगेन दूसरी साइड। तो गाइस Stretch करना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आप Stretch या फिर कोई भी Neck का वार्म अप वगैरह नहीं करते तो कभी-कभी, अ, एक्सरसाइज करने, करते टाइम आपको अगेन पेन होने के चांसेस, मसल स्टिफनेस के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसलिए कोई भी चीज़ अगर आप कर रहे हो, चाहे वो स्ट्रेचेस हो, एक्सरसाइज हो, उससे पहले वार्म अप या फिर Stretch करना, अपने मसल्स को फ्री करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, अब हम चलते हैं हमारा magical ट्रिक, उसको कैसे करना है। उसके लिए आपको जिस साइड भी पेन हो रहा है, जैसे मैंने राइट साइड पे पेन हो रहा है या फिर मेरा लेफ्ट साइड पेन हो रहा है, तो अभी क्या करना है, आप साइड से देखिए तो आपको क्लियर आइडिया आ जाएगा। अभी आपको क्या करना है, जो साइड पेन हो रहा है, ठीक है, वो वाला जो shoulder होता है उसको ऊपर लिफ्ट करना है। अब जैसे मैंने इसको ऊपर लिफ्ट किया तो सेम लिफ्ट पोजीशन में उसको मैं पीछे खींच रहा हूँ। ठीक है, आप पीछे खींच के नीचे नहीं लेके जाना, लिफ्ट किया तो किया और उसी सेम पोजीशन में पीछे खींचना है। अब मेरा जो सर है, सर को हल्का सा एक्सटेंशन में लेके जाना है। एक्सटेंशन में लेके जाके shoulder मेरा सेम पोजीशन में होल्ड रहेगा। फिर मेरे Neck जो मेरा ईयर होता है उसको हल्के से shoulder को टच करने की कोशिश करनी है और जैसे आप इसको टच करते हो तो आपको आपको हेड को अपोजिट डायरेक्शन में घुमाना है। ठीक है, अब ये जो पोजीशन इसको आपको होल्ड करना है फॉर 15 सेकेंड्स एंड सेम पोजीशन में आपको उसको रिलीज करना है। ठीक है, अगर आप सामने से देखोगे, अभी मेरा राइट वाला मैं दिखाता हूँ आपको। ठीक है, मैंने इसको लिफ्ट किया, पीछे पुश किया, वैसे ही होल्ड करके रखा है। Neck को मैं एक्सटेंशन में लेके गया, फिर मैंने ईयर को उस shoulder पे लगाया और अपोजिट डायरेक्शन में इसको रोटेट किया। तो गाइज ये Stretch अगर आप होल्ड करते हो तो उसके इंस्टेंट इमीडिएट आपको Neck एरिया में या फिर जो भी shoulder एरिया में पेन है वो काफ़ी ज़्यादा फ्री हो जाएगा।
and relax. तो गाइज ये टेक्निक को आप ध्यान से देखिए, वीडियो को बार-बार देखिए ताकि आपको जो भी टेक्निक है वो सही वे में होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। थोड़ा भी रॉन्ग वे में अगर हो जाता है तो आप फिर से वीडियो को देखिए, टेक्निक को एग्जैक्टली फॉलो कीजिए। फिर आप लोगों के लिए अगेन मैं एक बार फिर से दिखाता हूँ। shoulder को लिफ्ट करना है, पीछे लेके जाना है, हेड को ऊपर उठाना है, ईयर को यहाँ पे लगाना है और अपोजिट डायरेक्शन में ट्विस्ट करना है एंड होल्ड करना है 15 seconds. Again down down and down. ठीक है, तो ये जो ट्रिक मैंने आपको बताया ये आप कब कर सकते हो, जब आप सुबह उठते हो, नेक काफ़ी ज़्यादा जकड़ा हुआ है, या फिर आपको ऑफिस जाना है या फिर आपका जो भी काम करना है, तो सबसे पहले उठने के बाद थोड़ी देर बाद आप उसका वार्म अप कीजिए, जो मैंने ये वाले Stretch बताए थे ये कीजिए। उसके बाद जो मैंने फाइनल वाला बताया था अपना magical ट्रिक, उसको फॉलो कीजिए। आप देखेंगे गाइस आपका Neck Pain और आपका जो भी Trapezius Muscle का स्टिफनेस है वो कितना इंस्टेंट रिलीज, रिलीज हो जाता है और उसके बाद आपका जो भी पेन है वो कैसे इंस्टेंटली खत्म हो जाता है। तो गाइज इस वीडियो को पूरा शेयर कीजिए आपके रिलेटिव्स, आपके फ्रेंड्स में, ताकि जिन लोगों को Neck Pain हो रहा है, Trapezius Muscle का spasm है, तो उन लोगों के लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा और उनका भी Neck Pain, shoulder pain या फिर जो भी अपर बैक में जो मिडल एरिया में पेन है वो सब रिलीज हो जाएगा। तो गाइज मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।